नई सोच, सही दिशा की प्रस्तुति।
पुराने जमाने में तो रंगोलियां रचाई जाती थी, मुख्य द्वार पर हम अशोक वृक्ष के तोरण बांधते थे, उनमें गोटे वगैरह लगाया करते थे, मिठाइयाँ बनाते थे, वो घर में बनती थी, सगे संबंधियों को बुलाते थे, वे रामा सामा करने आते थे, लक्ष्मी की सरस्वती की पूजा होती थी और इसके साथ में दिए प्रकट करके हम ज्ञान की कामना करते थे। दीपावली इस प्रकार मनाई जाती थी। ये हंसी खुशी का पर्व था। ये पटाखे तो बहुत बाद में आए हैं। पटाखों के साथ में तो इंसान की जिंदगी का बहुत बड़ा दुर्घटनाओं का इतिहास जुड़ा है। आपको पता ना हो तो कह दूं, बड़ी मात्रा में बारूद ऑक्सीजन को नष्ट करता है। पटाखे बारूद का निर्माण करते हैं, धुआं बनाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड पूरे वातावरण के अंदर फैलता है, वो ऑक्सीजन को खत्म करता है, मारता है। और इसीलिए दीपावली प्रारंभ होते ही दमा के जो भी शिकार हों, ऐसे सभी लोग अत्यधिक मात्रा में परेशान होने लग जाते हैं। जिनको भी श्वास की तकलीफ हो वे सब बीमार होने लगेंगे। छोटे बच्चे भी इन्फेक्शन में आएंगे। भले वे पटाखे न फोड़ें तब भी जो जलवायु उन्हें स्पर्श करेगी, उनके श्वास में आएगी, धीरे धीरे उनकी तबीयत खराब होती चली जाएगी। और इसीलिए दीपावली के बाद में श्वास से संबंधित रोग बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ जाते हैं। ये बारूद के कारण होते हैं। अरे बिना फोड़े हुए सिर्फ बारूद की फैक्ट्रियों में जो जो भी कारीगर काम करते हैं, कभी आप उन फैक्ट्रियों का मुआयना कीजिए, उन कारीगरों की जिंदगी का एक बार इतिहास टटोलिए, स्पष्ट तरीके से प्रतीत होता है, प्रकट होता है, पता चलता है कि एक आदमी अपनी जिंदगी में अगर सत्तर साल की दुनिया लेकर के आया है, आयुष्य लेकर के आया है, और पटाखों की फैक्ट्री में अगर वो काम करता है तो उसकी जिंदगी के दस साल यूं ही स्वाहा हो जाते हैं। वो दस साल पहले ही तरफ तरफ करके मर जाता है। सत्तर साल की जिंदगी साठ साल में तबाह हो जाती है। पटाखों के फैक्ट्रियों में काम करने वालों की मौत कभी शुभ नहीं होती, क्योंकि इतना अधिक जहर उनके फेफड़ों में, उनके श्वास में भीतर गया होता है कि उनके फेफड़े उनके फेफड़े बिल्कुल खाली हो चुके होते हैं, खोखले बन गए होते हैं, जल गए होते हैं, वे जहरीले बन गए होते हैं। वे लोग शांति से जी नहीं पाते, नाना प्रकार के रोगों के वे शिकार बन जाते हैं, वे अपनी जिंदगी में बहुत तड़फ तड़फ कर मरते हैं। इसलिए पटाखों की फैक्ट्री में बहुत ज्यादा जो गरीब होते हैं वे काम करते हैं। और दूसरी बात, उन गरीबों को अधिक वेतन दिया जाता है। सामान्य तौर पर फैक्ट्रियों में काम करने वाले लोगों की अपेक्षा उन पटाखों की फैक्ट्रियों में काम करने वाले लोगों का वेतन अधिक है। वो जीवन के बदले में है कि तुम जल्दी मरोगे, तुम्हें मरना कबूल हो तो अधिक वेतन लो और यहां काम करो। तो जिनके लिए पैसा महत्वपूर्ण होता है, गुजारा करना होता है, ऐसे गरीब बेचारे वहां काम करते हैं। बड़ी मात्रा में पटाखों से जीव जंतु मरते हैं। पशु पक्षियों को रात को नींद नहीं आती, वे तड़फते हैं, वे डरते हैं, वे घबराते हैं।
बूढ़े भी जो होते हैं और बच्चे भी जो होते हैं वे भी पटाखों से शांतिपूर्वक सो नहीं पाते। ऐसा भारत में एक भी दीपावली का पर्व नहीं गया जब कम से कम 500 करोड़ से कम का नुकसान हुआ हो, ऐसा भारत में दीपावली का एक भी पर्व नहीं गया। मैं पिछले 27 साल से हर दीपावली के पर्व का सुंदर तरीके से पूरा संयोजन करते हुए रिपोर्टिंग करता हूं। कितने 27 साल से किसी पत्रकार के पास में नहीं होंगे ऐसे पूरे इंडिया के दीपावली की वजह से लगी हुई आग के बाद में हुए नुकसान के आंकड़े मेरे पास हैं। 27 साल से हैं। मैं सब रिपोर्टिंग करता हूं पूरी इंडिया की, हर जगह की, अच्छे तरीके से। मैक्सिमम जो मेरी रिपोर्टिंग से बच गए हैं वो अलग बात होगी। अब तो रिपोर्टिंग करना सरल हो गया, हर बात इंटरनेशनल लेवल पर प्रकट हो जाती है। पुराने जमाने में नहीं होती थी, तब भी सब प्रकार की चीजों की सूचना लेते थे। जहां कहीं दीपावली के पटाखों की वजह से एक दो लोग मर गए, ऐसी सूचना नहीं मिलती थी। बड़े-बड़े जहां भी अग्निकांड होते थे उन सब का पूरा का पूरा लेखा चोखा तैयार होता था। 500 करोड़ से कम का कभी नुकसान हुआ हो आग में, ऐसा कभी नहीं हुआ। यानी एक दीपावली हमारे 500 करोड़ तो खा जाती है, बदले में हमें मौत देती है। कितने ही सारे लोग विकलांग बन जाते हैं, कितने ही बच्चे आंखें गंवा देते हैं, कितना ही जहर हम दुनिया के अंदर ऑक्सीजन को मारने के लिए निगलते हैं, और इस प्रकार कितनी सारी पैसों की बर्बादी करते हैं। मैं पटाखों को जब कभी भी देखता हूं तो मुझे स्पष्ट लगता है कि यह गरीब के साथ गहरा अन्याय है। भोजन समारंभ करो, यह गरीब के साथ अन्याय नहीं है, वो न्याय है। भोजन समारंभ जब भी होता है, कई गरीबों को काम मिलता है, उसके लिए समझो रसोई बुलाए जाएं, बर्तन साफ करने वाले बुलाए जाएं, उसके लिए समझो मंडप वगैरह बनाया जाए, तो इस सब काम के लिए लोगों को आमदनी होती है, वेतन मिलता है, और जो शुद्ध भोजन बच जाता है वो गरीबों के काम भी आता है। पटाखे गरीब के हों कि अमीर के हों, किसी के काम नहीं आते। पटाखों से जिंदगी में कुछ नहीं मिलता, पटाखे पैसों की बर्बादी है। समझो आप पटाखे फोड़ो या नोटों को आग लगाओ, दोनों एक समान ही है। इतना ही है, आप नोटों का वर्जन चेंज कर रहे हो। नोटों को आग लगाओ, लक्ष्मी को आग लगाओ या पटाखों को आग लगाओ, दोनों एक ही है। पटाखे भी कागज हैं, वे पैसों से खरीदे जाते हैं। पैसों को डायरेक्ट आग नहीं लगा करके आप इनडायरेक्ट पटाखों को आग लगाते हो। बाकी पटाखों से मिलता क्या है? नोटों से तो बहुत कुछ मिलता है। नोट से आप आराम खरीद सकते हो, नोट से आप कपड़े खरीद सकते हो, नोटों से आप भोजन खरीद सकते हो, नोटों से आप सोना चांदी खरीद सकते हो, नोटों से आप अनाज पानी खरीद सकते हो, नोटों से आप मकान और गाड़ी खरीद सकते हो। नोट जब पटाखों में जाते हैं तो आप कुछ नहीं खरीदते, मौत खरीदते हो, धुआं खरीदते हो, जिंदगी की बर्बादी खरीदते हो। इसके अतिरिक्त गरीब के साथ में हम गहरा अन्याय करते हैं। जब कभी भी कोई गरीब या सामान्य आदमी उसे देखता है तो मन में सोचता है कि उन्हें तो पहनने के लिए ठीक तरीके से कपड़े नसीब नहीं होते, खाने को कोई मिठाई भी नसीब नहीं होती, और दूसरी तरफ हम कितने सारे पटाखे फोड़ लेते हैं। इसीलिए समृद्ध लोगों को, मध्यम परिवारों को, धनवानों को समझने की आवश्यकता है। दीपावली को नए तरीके से मनाने की आवश्यकता है।
आचार्य श्री विमल सागर सुरीश्वर जी महाराज Jain Dharma की श्वेतांबर मूर्ति पूजक तपागच्छीय शाखा के तेजस्वी श्रमण है। वे महान आचार्य श्री बुद्धि सागर सुरीश्वर जी महाराज साहिब की उज्जवल परंपरा के प्रभावशाली वंशज है।
वे Jain Shasan के सजग प्रहरी, युवाओं के जीवन शिल्पी, नए युग के कुशल पथ दर्शक, पंथ संप्रदायों की आपसी सद्भावना के उद्घोषक, समाज हित चिंतक, क्रांतिकारी विचारक, दीर्घदृष्टा, स्पष्ट व निडर ओजस्वी प्रवचनकार है। सोशल मीडिया के माध्यम से वे घर घर पहुंचे हैं। उन्होंने हजारों लाखों लोगों की जिंदगी बदली है। अगर आपको उनके वीडियो पसंद आए हो तो उन्हें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Aacharya Vimalsagarsuriji के नाम से चल रहे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर उसके पास रहे बेल के बटन को क्लिक कीजिए ताकि उनके नित नए वीडियो देखने का आपको अवसर मिल सके। Vimalsagarsuriji के नाम से बने उनके फेसबुक पेज को भी लाइक कीजिए तथा नई सोच सही दिशा के नाम से बनी उनकी मोबाइल एप्लीकेशन आज ही प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। आइए हम सब मिलकर वैचारिक क्रांति का सूत्रपात करें, अपनी सोच बदले, दिशा बदले, दशा बदले।